हलो दोस्तो आज हम बनाने वाले हैं काजू जलेवी दिवाली का फेस्टिबल आ रहा है तो हम हुममेड काजू जलेवी बनाएंगे तो चलो इसे बनाना शुरू करते हैं हम 150 ग्राम काजू लेंगे काजू को हम मिक्सर में क्रश कर लेंगे करश करते समय हमें ध्यान रखना है मिकसर को हम बन चालू बन चालू करके हम काजू का पाउडर बनाएंगे ये प्रोसेस हमें ध्यान से करनी है वरना हमारा काजू पाउडर नहीं बनेगा वरना हमारा काजू पाउडर ठीक से नहीं बनेगा अब देखिए काजू पाउडर जैडी हो चुका है अब हम हम अमारी चैस्पनी बनाएंगे हमें काजू पाउडर को चन्नी के मलच से अच्छे से च्छान लेना है हमने यहापे 100 ग्राम शक्कर लिया है यानी एक बाउर हमने शुगर लिया है हेवी पैन में हम चैस्पनी बनाएंगे हम आधा बाउल पानी गरम करने रखेंगे चैस्पनी में हमें एक तार की चैस्पनी बनानी है इसलिए हमने एक बाउल शुगर के सामने आधा बाउल पानी गरम करने रखा है हमें उसे कंटिनुजली चलाते रहना है पैन के आज पास शुगर चिपकना नहीं चाहिए अब देख सिक्टे फ्रेंट हमारा शुगर का एक तार बन रहा है पूरी ब्रोसिस में हमें यस की फ्लेम स्लो रखने है घर की बनाई काजू की मिठाईया बड़िया होती है हमारे शुगर की एक तार की चासनी बन चुकी है अब हम उसमें वो कैश्यू पावडर अड़ करेंगे जो हमने चार्टिंग में बना लिया था दो मेट तक चलाने की बाद हम गैस बन कर देंगी अब हम उसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे अब हमारा काजू मावा एड़ी हो चुका है हम किच्चन के प्रैक्सपर्म को अच्छी तरह से घ्रिस कर लेंगे ही की मदद से अब हम उसका अच्छा सा डो बनाएंगे अब देख सकते हैं हमने यह आपे किसर को पानी में बिगो के लिया है बढ़िया सा डो रेड़ी हो चुका है हमने यह आपे थोड़ा किसर यलो कलर भी लिया है और थोड़ा सा पिलाइची पावडर भी आड़ किया है अब उनको हम अच्छी तरह से हमाई डो में मिक्स कर लेंगे अच्छा सा कलर आ गया है अब हम उसकी जले भी बनाएंगे सबसे पहले हम हाथों को अच्छे से घी की मिलत से घ्रिस कर लेंगे और उसके बाद हम चले भी बनाएंगे आप लोग देखे हम कैसे बना रहे हैं पूरिया चंग पूरिया चंग आप अपने हातों से मोटी या पतली जलेभिया बना सकते हैं देखे आप मैं कैसे जलेभिया बना रही हूँ मुझे छोटी छोटी जलेभिया पसंद है इसलिए मैं छोटी बना रही हूँ इसी तरह हम हमारी साय जलेभिया बना लेंगे उसपे हम चैन्डी की वरक लगा देंगे जो मार्केट में मिलती है हमारी साय जलेभिया रेड़ी है अब हम उसपे शिल्वर बना अड़ करेंगे आपको यह रेसिपी कैसे लगी हमें जरूर बताइए तब तक के लिए कोस्टी कीचन बाई